हाँ तो नमस्कार दोस्तों वेलकम बैक टुमा यूट्यूब चैनल और आज एक फिर से एक क्रिप्टो एडियक्स की बग की वीडियो होने वाली है तैयर मैं पहले बता दू कि मैं क्रिप्टो एडियक्स में परसनली ट्रेड नहीं करता हूं आप लोग मेरे गुरूप में द ठीक है तो क्रिप्टो एडियक्स का यह बग है उससे पहले मैं आपको बता दिए मेरा टेलीग्राम का चैनल जिस पर रोज आपको मेरा एक सॉफ्ट्वेयरे ट्रेडिंग का उसके सिग्नल मिल जाएंगे कल जैसे यह बग की वीडियो डाली थी टेक्स के तो यह बग की सार ना मत बाय करिए और बता दू हमारे जितने भी बक्स हैं वो डे टाइम पर वर्क करेंगे विकाज नाइट टाइम पर मैंनों उन्हें ट्रेड करके नहीं देखा तो आई कांट गिव यू दा कंफरमेशन यह मेरा ग्रूप है इसका आपको लिंक मिल जाएगा वगेरा भी डाला हुआ तो वहां से आप देख सकते हैं डाउंलोड कर सकते हैं चले मैं वीडियो पर आ जाता हूं यहां पर आपको मैं कुछ ट्रेट्स लेकर देखाऊंगा ठीक है तो यहां पर हमारा न्यू मिनिट जब स्टार्ट होगा तब मैं ट्रेड लूँगा कोई भी support and resistance कुछ भी नहीं बना कर रखा हुआ है ठीक है और आपको एक बता दू मेरे जो यह बक्स रहते हैं यह बग पैचेबल बक्स नहीं है यह एक तरीके का आप conclusion कह सकते हैं knowledge का वो होता है और मेरा candlestick के उपर थोड़ा सा जादा focus रहता है तो मैंने candlestick को analyze के हुआ है तो प्राइस बहुत दी नॉर्मल लेने वाली है आपको मैं डेमो दूंगा आप satisfied हो तो लेना मैंना आप हमारा free group तो join ही कर लो महाँ पर signals तो रोज मिलते ही है तो मैं यहाँ पर मेरी trade थी ओके मैं यह आपर down के लिए जाओंगा और मैंने आपर down की trade लगा दिये ठीक है तो यह हमारा डेमो है ठीक कोई दिक्कत नहीं है मगर proper work वैसे ही करेगा और मैं वैसे ही काम कर रहा हूँ इसमें ठीक है यहाँ पर मैंने trade लगा दिये और I don't know where to see it because मैंने बहुत दिनों से नहीं यूज किया है हाँ यहां से देखते है इसमें बहुत दिनों बाद इसे यूज कर रहा होते हैं आप देख सकते हैं 32 सेकेंड चलें बचें ट्रेड हमारी स्टिल रनिंग है और मैं आपको back to back trade करके देखाओंगा इसमें ठीक है back to back देखते कित्ती बिन होती है और यह 100% accuracy नहीं देगा पहले बता दूँ कि अगर कोई लोग बोलें कि 100% हमें accuracy नहीं मिलने व विन होती हैं कितनी हमारी loss होती है तो यह trade तो हमारी हो गई विन ठीक है और अब हम next trade जाएंगे upward direction के लिए क्योंकि हमारे यहां पे according to candle stick की जो भी मेरा knowledge है उसके साब से upward की trade थी देखते हैं बाकि आपको alternate trade लेनी है जब भी आप bug buy करें मान लीजे मैं बताना भूट जाओ तो आपको याद रखना आपको alternate trade करनी है मैं इसमें continuous trade करके दिखा रहा हूँ because I don't have much time 15 seconds का candle frame time है आप और मैं आप एक minute की trade ले रहा हूँ आप सब देख सकते हैं और back to back trade ले रहा हूँ ठीक है अगर मैं alternate trading करूँगा इसमें तो इसके accuracy about 20 to 30% increase हो जाएगी बड़ मैं back to back trade क exam मेरा दो बज़े है तो और देख सकते हैं मैं 11.36 पर वीडियो शूट कर रहा हूँ तो इस वज़े से मुझे पढ़ना भी अभी तो इस वज़े से मैं आपको बता रहा हूँ यह हमारी trade loss हो जाएगी कोई देखकर नहीं हम next trade में ले लेंगे इसका okay so this one is also my downward trade मैंने आपे दो down trade लगा दियें अब बहुत से लोग बोलेंगे यार यहां पर इतनी लंबी week बनी है डाउन की trade क्यों ले ली है according to my that candle stick और you can say bug और you can say strategy whatever you want to say you can say हमारी दाउन की trade बन रही थी इस वज़े से हमने डाउन की trade ली हुई है ठीक है बुछ भी होगा we will see it profit हो loss हो ठीक alternate लेनी थी trades मगर मैंने वहाँ पे ली okay तो let's see क्या होता है हमारा win होती है loss होती हम देखते हैं अराम से और यहां पर तीन trades हमाई place हुई है okay let's see क्या होता है त्यार यह trade तो हमारी proper 100% winning trade होने वाली है ठीक है और इसमें मैं last three candles को analyze करता हूँ last three candle का bug है आपको भी बता दूँ हमारी दो trader loss हुई ठीक है और तभी यहां पर मैंने सारा trades ले ली है इत्ती सारी ठीक है यहां पर हमने देखा एक दो तीन चार ट्रेट्स loss हुई और हमारी एक trade win हुई अगर हम देखें इसको martingal नहीं लेते हैं तो उसके साब से हमने total एक दो बाद में और यह चौती trade है तो अभी यह win होगी हमारी तो हमें 50% accuracy मिल लए है मैं और भी trades लेके दिखाऊंगा आपको ताकि आपका और भरोसा बढ़े ठीक है कोई भी वीडियो में cuts नहीं है ठीक और अभी इसके बाद मैं वीडियो को pause करूँगा because मैं alternate लेके दिखाऊंगा आपको alternate भी इसके accuracy के बारे में बता देता हूँ तो अब मैं एक मिनट इसको pause करूँगा एक मिनट के लिए फिर आपको दिखाता हूँ इसके accuracy कैसे बढ़ती है तो हाँ गाइस वापस से मैंने वीडियो को resume कर दिया है यह last 15 second की candle है तो ओके ओके ठीक है तो यह हमारी होगी downward की trade मैंने दो ट्रेडे place किये तो तीन ट्रेडे place हो कुछ भी आर support and resistance कुछ भी नहीं बनाया हुगा है आप एक proper बस मैं ऐसे last की तीन candles analyze कर रहा हूँ बस अगर आपने किसी का candlestick course या किसी अच्छे traders का Indian नहीं किसी बाहर के trader का अगर आपने candlestick का course किया होगा तो आपको यह candle predict करना next candle predict करना इसके बारे मैं बताये गया होगा मैंने last three candles predict करके मैं trades ले रहा हूँ ठीक है और proper trades ले रहा हूँ कोई दिक्कत नहीं आप ले सकते हैं अगर आपको support and resistance का knowledge है तब ते बहुत दगड़ा work करने वाला है नहीं यह knowledge तो कोई दिक्कत नहीं आपके सामने मैं भी कुछ भी नहीं use कर रहा हूँ ठीक है और यह 7 minute की वीडियो हो गई तो मैं वीडियो का pause करूंगा ठीक है और बस यह शायद हमारी win हो जाए यह ओके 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 हमारी trade देखते हैं win हुई थी या loss हुई थी I don't know तो जो हमारी okay यह हमारी trade चलिए win हुई थी proper नहीं विए थी तो चलिए हम लेते हैं थोड़ा सा late entry हो गई थी वह बाद में हमारी downward की trade थी यह जब trade नीचा आगे थी तब place हुई थी कोई दिकत नहीं है बाकि आपने वीडियो में देखा मैंने आपको दिखाया trade के बारे में if you wish you can join my group और वहां से आप ले सकते हैं signals इसके बारे में आपको पता चलेगा हमारे group के बारे में और भी क विन हो रही हो वही दिखाओं प्रॉपर वीडियो एक flow में है you can see और जहां मुझे cut लगाना था वहां मैंने आपको पहले ही बता दिया था तो यार बस आज की वीडियो में बस इतना ही अगर बन हो तो आप please मुझे pink करिएगा मैं demo group बना दूँगा बगका वहां पे आपक पर ट्रेट्स लेता हूं और इंज्वाइ करिए